प्यारे बच्चों, आज हम लोग केमिस्ट्री के सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट Objective क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। यानी आपके आने वाले सेंटअप एग्जाम और आपके आने वाले Board Exam में यह Objective समझिए कि वायरल है। यदि आप इसको कर लेते हैं तो आपके एग्जाम में बहुत सारे यहाँ से Objective क्वेश्चन आपको आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो चलिए फटाफट हम यहाँ से आप लोगों को Objective क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, जो आप लोगों को यहाँ पर नया कंसेप्ट मिलेगा। आप लोग अपने कॉपी पर नोट करते रहेंगे और आप लोग पीडीएफ के लिए, ठीक है ना, और क्लास के अपडेट के लिए आप लोग टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि टेलीग्राम सॉरी जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां से आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर लेंगे। हाँ, लेकिन यहाँ से जो आप लोग को Objective कराएंगे इसको आप लोगों को कैसे हूँ कंप्लीट कर ही लेना है। समझिए कि ये सब वायरल क्वेश्चन है। यदि आप लोग इसको कर लेते हैं तो एग्जाम में एको सवाल आप लोगों को ऐसा नहीं लगेगा कि हम नहीं पढ़े हैं, तो एक कैसे हूँ आप लोगों को कंप्लीट कर लेना है। तो चलिए बाबू फटाफट हम जैसे आप लोगों को Objective क्वेश्चन डिस्कस कराते हैं और आप लोगों को जो यहाँ से डाउट वाला जो सवाल रहेगा, जो आप लोगों को अच्छा कंसेप्ट लगेगा, आप लोग उसको क्या करेंगे बाबू, आप लोग उसको नोट कर लेंगे। चलिए, पहला सवाल यह है कि सघन बहुलीकरण का उत्पाद निम्नलिखित में से कौन है, और आप लोगों को जवाब देना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो सघन बहुलीकरण का जो उत्पाद होता है वह बाबू हम लोग का नायलॉन सिक्स सिक्स के लिए होता है, ठीक है ना, नायलॉन सिक्स सिक्स के लिए होता है। तो ऑप्शन नंबर हमनी के क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमनी के डी हो जाएगा, समझ गए ना, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। हम लोग यहाँ से आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दूसरा आप लोगों की स्क्रीन पर है और आप लोग देख रहे हैं कि सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट Objective सवाल है आप लोगों की स्क्रीन पर कि निम्नलिखित में से कौन प्राकृतिक बहुलक है, जो कि यह सवाल कई बार आप लोगों के एग्जाम में पूछा गया है कि प्राकृतिक बहुलक बताइए कौन होता है कौन नहीं होता है। तो निम्नलिखित में से कौन प्राकृतिक बहुलक है, तो आप लोगों का देखिए बाबू प्राकृतिक बहुलक जो होता है वो प्रोटीन भी होता है, ठीक है ना, आप लोगों का सेलुलोज भी होता है और आप लोगों का रबड़ भी होता है। यानी प्राकृतिक बहुलक आप लोगों का सेलुलोज हो गया, प्रोटीन हो गया, रबड़ हो गया, ये आप लोगों का सब प्राकृतिक बहुलक है। तो हम लोग क्या करेंगे, राइट आंसर ऑप्शन नंबर इसको डी को लगाएंगे, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर हमनी के डी राइट आंसर होगा। प्राकृतिक बहुलक हमनी के सेलुलोज, प्रोटीन, रबड़, ये सब हमनी के प्राकृतिक रबड़ है बाबू। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह ऑप्शन नंबर हमनी के डी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर देखिए ये लिखे भी हैं, ठीक है ना, आप लोग यदि नोट करना चाहते हैं तो आप लोग लिख भी लेंगे कि उदाहरण के लिए देखिए रेशम हो गया, ऊन हो गया, डीएनए हो गया, सेलुलोज हो गया और प्रोटीन हो गया और रबड़ हो गया, ये सब हम लोग का क्या है, ये सब हम लोग का प्राकृतिक रबड़ है। आप लोग चाहे तो ये आप लोग नोट कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं बाबू, क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ हम लोग आगे बढ़े हैं और आप लोग देखेंगे कि सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है उत्प्रेरक, उत्प्रेरक से सवाल आप लोगों से पूछा गया है, जो कि काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ध्यान से देखेंगे बाबू कि इथिलीन के बहुलीकरण के द्वारा पॉलीथीन का निर्माण होता है, ठीक है। तो इस प्रक्रिया में जो उत्प्रेरक का उपयोग होता है वह क्या है, यानी बताइए कि इथिलीन के बहुलीकरण द्वारा पॉलीथीन का निर्माण होता है, तो इसके निर्माण में कौन उत्प्रेरक भागीदारी लेता है, तो वह हम लोगों का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, जिगलर नाटा उत्प्रेरक, ठीक है ना। जिगलर नाटा उत्प्रेरक यही हम लोग का क्या करता है, उसमें भागीदारी लेता है। तो ऑप्शन नंबर हमने के क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हम लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर आप लोगों की स्क्रीन पर है, जो कि देख रहे हैं कि सवाल को घुमा घुमा के घुमा घुमा के आप लोगों के बीच पूछा जा रहा है। और क्वेश्चन नंबर फोर है बाबू कि नेचुरल रबड़ निम्नलिखित का बहुलक है। नेचुरल रबड़ जो है वह किसका बहुलक है, और ये सवाल एक बार नहीं आप लोग के एग्जाम में दसों बार पूछा गया होगा, समझ गए ना। ये सवाल आप लोग एग्जाम में एक बार नहीं दस बार पूछा गया होगा। तो नेचुरल रबड़ जो है वह स्टायरीन का नहीं बाबू, हमने के वह आइसोप्रीन का बहुलक है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, हमने के बी हो जाएगा, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर हम लोग बी को राइट क्लिक करेंगे। यही से आगे बढ़ते हैं बाबू, क्वेश्चन नंबर पाँच, प्राकृतिक रबड़ जो है वह किसका बहुलक है। देखिए वही नेचुरल बोला, यही प्राकृतिक बोला, मतलब तो एक है। नेचुरल माने क्या होता है, प्राकृतिक। तो नेचुरल बोलिए चाहे प्राकृतिक बोलिए, बतिया क्या है, बतिया तो हमनी के एक ही है। तो प्राकृतिक रबड़ किसका बहुलक है, तो हमनी के आइसोप्रीन का बहुलक है। तो ऑप्शन नंबर हमनी के सी हो जाएगा, समझ गए ना। ऑप्शन नंबर हमनी के क्या हो जाएगा बाबू, सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स आप लोगों के स्क्रीन पर है और आप लोग पढ़ेंगे और आप लोग आंसर देंगे बाबू कि निम्नलिखित में से कौन सघन बहुलीकरण का उत्पाद है। निम्नलिखित में से कौन सघन बहुलीकरण का उत्पादक है, तो वह हमनी के नायलॉन सिक्स सिक्स है, जस्ट अभी हम लोग ऊपर पढ़े हैं, ठीक है ना। सघनन बहुलीकरण का जो उत्पाद है वह हमनी के कौन है, वह हमनी के नायलॉन सिक्स सिक्स है बाबू, ठीक है ना। आप लोग इसको याद रखेंगे। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन आप लोगों के स्क्रीन पर है और आप लोग बताएंगे कि निम्नलिखित में से किसके बहुलीकरण में नियोप्रीन रबड़ प्राप्त होता है, ठीक है ना। निम्नलिखित में से किसके बहुलीकरण में, ठीक है ना, निम्नलिखित में से किसके बहुलीकरण में नियोप्रीन रबड़ प्राप्त होता है, तो इसमें जो आप लोगों को राइट आंसर याद रखना है वह क्लोरोपीन का होता है, ठीक है ना। किसका होता है, क्लोरोपीन के, ठीक है ना। ये आप लोगों को याद रखना है, यह आप लोगों का राइट आंसर यह से हो जाएगा।
आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ आप लोगों की स्क्रीन पर है। निम्नलिखित में से कौन ज्विटर आयन, ठीक है ना, ज्विटर आयन बनाने में समर्थ है। तो क्वेश्चन नंबर आठ, निम्नलिखित में से कौन ज्विटर आयन बनाने में समर्थ है। तो आप लोगों को देखिए बाबू, ज्विटर जो आयन होता है ना, वह हम लोग का इसमें सिर्फ एक ही ऑप्शन है और वह हम लोग का कौन है, ऑप्शन नंबर बी है, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर हम लोग का बी है, ज्विटर आयन बनाता है यही H two N C H two C double O H, यही हम लोग का ज्विटर आयन बनाता है। आगे बढ़ते हैं बाबू, क्वेश्चन नंबर नौ आप लोगों की स्क्रीन पर है और ये सवाल आप लोगों के प्रीवियस ईयर का सवाल है। ये प्रीवियस ईयर में सवाल में आप लोगों से पूछा गया है और बहुत सारे स्टूडेंट गलती कर देते हैं, लेकिन आज से आप लोग गलती नहीं करेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि प्राकृतिक रबड़ रैखिक बहुलक है। रैखिक बहुलक जो होता है बाबू लोग ना, तो ओकरा में दो गो मिथाइल होता है, ठीक है ना, और तीन गो ब्यूटाडाइन होता है। तो ऑप्शन नंबर हमनी के क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमनी के ए हो जाएगा। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं बाबू, ऑप्शन नंबर ए हम लोग का राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस है आप लोग की स्क्रीन पर कि निम्न में से पॉलिस्टर पॉलीमर है, ठीक है ना। निम्न में से आप लोगों को बताना है कि निम्न में से पॉलिस्टर पॉलीमर है। निम्न में से पॉलिस्टर पॉलीमर जो है बाबू, वह हम लोग का टेरिलीन होता है, ठीक है ना। क्या होता है, टेरिलीन। ये तो हम लोग का संश्लेषित होता है, ठीक है ना, सघनन बहुलक होता है, तो हम लोग का क्या हो जाएगा, टेरिलीन, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर हम लोग बी को राइट आंसर क्लिक करेंगे तो निम्न में से पॉलिस्टर पॉलीमर कौन हो जाएगा, हम लोग का टेरिलीन हो जाएगा। यही से आगे बढ़ते हैं बाबू, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, बेकेलाइट किस प्रकार का पॉलीमर है, आप लोगों को बताना है, ठीक है ना। बेकेलाइट जो है वह किस प्रकार का पॉलीमर है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, बेकेलाइट किस प्रकार का पॉलीमर है, what type of the polymer of Bakelite आप लोग बताएंगे, ठीक है ना। पॉलीमर, ठीक है ना, बेकेलाइट जो है किस प्रकार का पॉलीमर है, तो आप लोग को याद रखना है कि ये हम लोग का इसमें से ए बी डी नहीं होगा, इसमें हम लोग का कौन सा राइट आंसर होगा, इसमें हम लोग का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर सी को हम लोग राइट आंसर क्लिक करेंगे, सघनक पॉलीमर हम लोग का इसमें राइट आंसर होगा, समझ गए। आगे चलते हैं बाबू, आप लोगों का क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, आरएनए तथा डीएनए कायरल अणु है, तो इसकी कायरलता का कारण क्या है बताइए। एकदम सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछा हुआ सवाल है कि आरएनए तथा डीएनए कायरल अणु है, तो इसकी कायरलता का कारण क्या है। तो इसकी जो कायरलता का कारण है बाबू लोग ना, तो एक में डी शुगर अवयव होता है, ठीक है ना। डी शुगर जो अवयव होता है ना, यह एक कायरलता का क्या है, कारण है। तो ऑप्शन नंबर हमनी के क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमनी के ए राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। Option number A D sugar अवयव हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह, सर्वाधिक माधुर्य मान, ठीक है ना। सर्वाधिक माधुर्य कहने का मतलब है ना कि सबसे मीठा, ठीक है ना, सबसे मीठा मान वाला कृत्रिम मधुरक है। यानी कृत्रिम माने होता है कि जो मानव द्वारा, मानव द्वारा बनाया गया है, समझ गए ना, जो मानव द्वारा बनाया गया है। तो मानव द्वारा जो सबसे मीठा बनाया गया है उसका क्या नाम है, तो आप लोग याद रखिएगा बाबू, उसका नाम है एलिटेम, ठीक है ना। क्या नाम है? एलिटेम। ये समझिए ना कि चीनी से बोले ना, चीनी से 2000 गुना मीठा होता है। यानी यदि यह किसी चीज़ में मिला दिया जाए बाबू ना, तो समझिए कि मीठा को कंट्रोल करना, करना बस के बात नहीं है, ठीक है ना। मीठा कंट्रोल करना बस के बात नहीं है। यह इतना मीठा होता है ना, क्या बताए, यह इतना मीठा होता है, इतना मीठा होता है कि इसका कोई हद हिसाब नहीं है, कंट्रोल में नहीं रहेगा। जैसे आप लोग देखते हैं ना, सुनामी आता है तो वह किसी के बस में नहीं रहता है, सब चीज़ प्लेन कर देगा, सब चीज़ क्या करेगा, प्लेन कर देगा। वैसे ही एलिटेम होता है, क्या होता है, एलिटेम। मतलब इसको थोड़ा सा ही मिला दीजिएगा ना, ये इतना मीठा, इत-, इतना मीठा कर देगा ना कि फिर समझिए कि वह खाने लायक नहीं रहेगा, इतना मीठा कर देगा। एलिटेम सबसे एक क्या होता है, सबसे खतरनाक होता है मीठा में। ओकर बाद देखिए, लेकिन सबसे जो ज़्यादा लोकप्रिय है, यदि आप लोगों से पूछता है कि आप लोग ऐसा कृत्रिम मधुरमय बताइए जो सबसे ज़्यादा उपयोग में है, जो सबसे ज़्यादा लोकप्रिय है, तो जो सबसे ज़्यादा लोकप्रिय है वह हम लोग का ऑप्शन नंबर ए है, एस्पार्टम, ठीक है ना। एस्पार्टम हम लोग का सबसे ज़्यादा लोकप्रिय है। एस्पार्टम क्या है बाबू, सबसे ज़्यादा हम लोग का लोकप्रिय है, सबसे ज़्यादा यूज होता है। इस ससुरा के यूज नहीं होता है, ये इतना मीठा है ना कि बर्दाश्त ले बहरी हो जाएगा, इसलिए एक यूज नहीं करते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा लोकप्रिय एस-, एस्पार्टम है। लेकिन क्वेश्चन में पूछा गया है कि सर्वाधिक, सर्वाधिक में क्या हो जाएगा, एलिटेम हो जाएगा, ठीक है ना। सर्वाधिक पूछा है तो हमारे क्या हो जाएगा, एलिटेम हो जाएगा। यही जा आप लोगों के लिए नोट लाए हैं कि देखिए क्या लिखा है एस्पार्टम में, यह सबसे व्यापक तथा अधिक, ठीक है ना। आप लोग देख लीजिए यह क्या दिया गया है, सॉरी एक मिनट, आप लोग देखेंगे बाबू, ठीक है ना, एजा से आप लोग देखेंगे कि एजा से बहुत ही अच्छा खासा हम लोगों से पूछा गया है, ठीक है ना। देखिए बोला गया है कि यह सबसे अधिक उपयोग में लाया जाता है, यह सुक्रोज से 100 गुना अधिक मी-, मीठा होता है। सुक्रोज जानते हैं क्या होता है, सुक्रोज होता है चीनी, यह चीनी से भी 100 गुना मीठा होता है। सोच लीजिए कि आप लोग चीनी खाते हैं ना, ये चीनी से भी 100 गुना मीठा है कौन, एस्पार्टेम, हाँ, ये करे के ज़्यादा उपयोग में हम लोग यूज करते हैं। इसका प्रयोग ठंडे पेय पदार्थों के साथ किया जाता है, समझ गए ना। हाँ देखिए एलिटेम, एलिटेम के बारे में, यह प्रबल मधुर है, यह सुक्रोज से 2000 गुना अधिक मीठा होता है। इसके प्रयोग के बाद मिठास नियंत्रण करना कठिन हो जाता है। सोच लीजिए, चीनी से 2000 गुना मीठा बर्दाश्त हो जाएगा? बर्दाश्त नहीं होगा, समझ गए ना। तो इसीलिए एलिटेम का यूज बहुत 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 कम होता है, क्योंकि यह इतना मीठा है कोनो हद हिसाब नहीं है। और सबसे ज़्यादा जो लोकप्रिय है, जिसका सबसे ज़्यादा उपयोग होता है, वह एस्पार्टेम का उपयोग हम लोग करते हैं। चलिए आगे चलते हैं। निम्न में से कौन, आप लोग बताएंगे बाबू, क्वेश्चन नंबर 14 है कि निम्न में से कौन स्वायक पीड़ाहारी है, ठीक है ना। निम्न में से कौन स्वायक पीड़ाहारी है, आप लोगों को बताना है। बहुत एकदम अच्छा सवाल है, आप लोगों से यह सवाल पूछा जाता है बार बार आप लोगों से। तो याद रखिएगा कि जो स्वायक पीड़ाहारी होता है वह हमनी के एस्पिरिन भी होता है, वह हमनी के मार्फिन भी होता है, वह हमनी के पारासीटामोल भी होता है। स्वायक पीड़ाहारी कहने का मतलब है ना कि आप लोगों का जो दुख दर्द जो तनाव होता है उसको कम कर देता है। तो उसमें समझिए कि एस्पिरिन होता है, इहो कुछ कम कर देता है, पारासीटामोल ये तो सबसे ज़्यादा फेमस है, और मार्फिन भी, ये तीनों जो है ना ये आप लोग पीड़ाहारी में आता है। तो इसीलिए इसका जो राइट आंसर हम लोग देंगे वह हमनी के ऑप्शन नंबर क्या देंगे, ऑप्शन नंबर हमनी के डी देंगे। आगे चलते हैं बाबू, क्वेश्चन नंबर 15 आप लोग देखेंगे कि 15 में बोला है कि इनमें से किसकी कमी के कारण रतौंधी होता है। बताइए, छुआ वाला सवाल पूछा है कि विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है, होता है ना, किसके कमी से होता है, तो विटामिन ए की कमी से हमनी के रतौंधी होता है। तो हमनी के ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमनी के बी हो जाएगा। आगे चलते हैं बाबू, क्वेश्चन नंबर 16 आप लोगों के स्क्रीन पर है, आप लोग बताएंगे क्या इसका राइट आंसर होगा। बहुत अच्छा सवाल है, ठीक है ना, बहुत बहुत क्या है, बहुत अच्छा सवाल है, आप लोग इसका आंसर देंगे। देखिए क्या है कि निम्नलिखित में से कौन ब्रांड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक नहीं है, एकरा में बताना है कौन एंटीबायोटिक नहीं है। तो आप लोग का इसमें देखिए सब एंटीबायोटिक है, ऑप्शन नंबर जो सी है ना, ये हमनी के एंटीबायोटिक नहीं है, पेनिसिलिन, ठीक है ना। पेनिसिलिन हमनी के क्या है, पेनिसिलिन हमनी के एंटीबायोटिक नहीं है। कौन एंटीबायोटिक, ब्रांड स्पेक्ट्रम, ठीक है ना, ब्रांड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक नहीं है। तो ऑप्शन नंबर सी हमनी के राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 17 आप लोगों की स्क्रीन पर है और आप लोग बताएंगे कि इसका राइट आंसर क्या होगा।
कि निम्नलिखित में से कौन सा पीरा सॉरी पिरिमिडीन भस्म जो आरएनए में उपस्थित रहता है किंतु डीएनए में नहीं रहता है। सोच रहे हैं आरएनए में रहता है परंतु डीएनए में नहीं रहता है। ऐसा सवाल कई बार आता है कि नहीं आता है, आप लोग खुद सोचिए कि आरएनए में रहता है और डीएनए में नहीं रहता है, तो ये सवाल तो पूछना लाजमी है कि पूछेगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यूरासिल, ठीक है ना। यूरासिल जो होता है बाबू लोग ना, ये हमनी के आरएनए में होता है परंतु डीएनए में हमनी के नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर हम लोगों का जो होगा वह डी राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 18 आप लोगों की स्क्रीन पर है कि क्लोरोमीन टी क्या है। आप लोगों से सवाल यह बार बार पूछा जाता है और अब की बार भी पूछा जाएगा कि 18 नंबर क्लोरोमीन टी क्या है। क्लोरोमीन टी क्या है आप लोग को बताना है। तो क्लोरोमीन जो टी है बाबू लोग ना, वो हमनी के एंटी मटेरियल है, एंटी मटेरियल आप लोग याद रखिएगा। इसका भी जो यूज होता है ना, वह हम लोग के जो दिमाग का टेंशन, तनाव, दुख दर्द होता है ना, ओकरा कम करने के लिए एकरा के यूज हम लोग करते हैं। तो एंटी मटेरियल है, ठीक है ना, क्या है, एंटी मटेरियल है। आगे चलते हैं बाबू, क्वेश्चन नंबर 19 आप लोगों के स्क्रीन पर है और आप लोग बताएंगे, ये छोटा सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सर्वाधिक मीठी शर्करा है। देखिए सब चीनिये का रूप है, सुक्रोज, फ्रुक्टोज, लैक्टोज, माल्टोज, ये सब का है चीनिये का रूप है। तो आपको बताना है कि जो इनमें से कौन सबसे ज़्यादा मीठा है। तो फ्रुक्टोज जो होता है बाबू लोग ना, वह चीनी में सबसे ज़्यादा मीठा होता है। तो ऑप्शन नंबर हमनी के क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमनी के बी राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 20 आप लोगों के स्क्रीन पर है और आप लोग बताएंगे कि इसका राइट आंसर क्या होगा, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर 20 का आप लोग राइट आंसर बताएंगे। बहुत ही अच्छा खासा सवाल है बाबू आप लोगों की स्क्रीन पर। बोला है कि निम्नलिखित में से कौन सा वसा में विलय विटामिन नहीं है। कहने का मतलब है कि ये आप लोगों का विटामिन का नेम दिया गया है, इसमें से कौन विटामिन है जो वसा में घुलता नहीं है, वसा में घुलबे नहीं करता है, तो वह हम लोग का होता है विटामिन के, ठीक है ना। विटामिन के जो होता है वह हम लोग का नहीं घुलता है, समझ गए। तो ऑप्शन नंबर हमनी के डी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 21 आप लोगों के स्क्रीन पर है, बताएंगे कि फिनॉल निम्न में से किसके निर्माण में प्रयुक्त होता है। फिनॉल किसके निर्माण में प्रयुक्त होता है आप लोग बताएंगे। आप लोग के लिए टाइम देते हैं। फिनॉल जो होता है वो किसके निर्माण में प्रयुक्त होता है? बेकेलाइट, पॉलीस्टाइरीन, नायलॉन, पीवीसी, किसके निर्माण में यह प्रयुक्त होता है? तो आप लोग याद रखेंगे जो फिनॉल होता है वह बेकेलाइट, ठीक है ना, वह बेकेलाइट और नायलॉन दोनों के उत्पाद में उपयोग करते हैं, समझ गए ना। फिनॉल का जो होता है बाबू लोग ना, वह बेकेलाइट और नायलॉन के निर्माण में क्या करते हैं, एक का प्रयोग करते हैं। तो ये दोनों राइट आंसर होगा। तो एग्जाम में जब आप लोगों को देगा तो कोई ऑप्शन ऐसा रहेगा जिसमें ये एगो रहेगा ना तो दोनों रहेगा तो एगो ऑप्शन बनाएगा दोनों वाला, समझ गए ना। तो इसीलिए हम दोनों लिख दिए ताकि आप लोग अच्छे से इसको नोट डाउन कर लेंगे। आगे चलते हैं, देखिए ये लिखे हैं ना कि यह प्रधानतः प्लास्टिक एवं उसी से संबंधित पदार्थों के संश्लेषित में प्रयोग होता है। फिनॉल और इसके व्युत्पन्न यौगिक पॉलीकार्बोनेट एंड एपॉक्सी सॉरी एपॉक्सी बैकेलाइट, नाइलॉन, ठीक है ना, डिटर्जेंट, सकनासी और अनेक औषधियों के उत्पादन के लिए आवश्यक होता है, ठीक है। तो इसमें ये सब उपयोग होता है। आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन जलीय माध्यम के रंगहीन घोल बनाता है? देख रहे हैं ना, रंगहीन घोल बनाता है तो वह हमनी के हो जाएगा ऑप्शन नंबर बाबू डी, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर डी हम लोग का राइट आंसर हो जाएगा। यही हम लोग का क्या करता है, यही हम लोग का जलीय घोल में रंगहीन करता है, एस सी थ्री प्लस हो जाएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आप लोग सॉरी ये देख सकते हैं क्यों होता है, आप लोगों के लिए रीजन लिख दिए, आप लोग पूछते हैं ना रीजन, रीजन टाइप कर दिए हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 23 आप लोगों की स्क्रीन पर है कि क्लोरोमाइसे, क्लोरो सॉरी क्लोरामाइसेटिन का उपयोग कौन सी बीमारी में उपयोग किया जाता है। देखिए ये सब ऐसा ऐसा दवाई का नाम है ना कि थोड़ा सा समझिए ना कि इसको अच्छे से पढ़ना पड़ता है। देखना ना, क्लोरामाइसेटिन, क्लोरामाइसेटिन का प्रयोग कौन सी बीमारी के लिए करते हैं, तो टाइफाइड के लिए करते हैं, ठीक है ना। किसके लिए करते हैं, टाइफाइड के लिए। आप लोग याद रखिएगा यह एक ऐसी दवा है, यह एक ऐसी औषधि है जिसका उपयोग किसमें करते हैं, टाइफाइड में हम लोग करते हैं। आगे चलते हैं, देखिए ये आप लोग का सारा चीज़ लिखा हुआ है कि क्यों करते हैं, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेंगे। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 24 आप लोगों के स्क्रीन पर है और आप लोग बताएंगे फटाक से कि इसका आंसर क्या होगा, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर 24 है, निम्नलिखित में से किसका प्रयोग साबुन के रूप में हो सकता है, साबुन के रूप में किसका हो सकता है आप लोग बताएंगे। तो ये इसमें आप लोग बताना है, तो साबुन के रूप में जो होगा बाबू वह हमनी के जो होगा आप लोग बताना है, जल्दी बताइए। निम्नलिखित में से देखिए, निम्नलिखित में किसका प्रयोग साबुन के रूप में हो सकता है, साबुन के रूप में आप लोग बताना है, तो उसमें हम लोग का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमनी के ए हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 25 आप लोगों के स्क्रीन पर है, आप लोग बताएंगे कि साबुन के लिए सीएमसी का मान होता है, साबुन के लिए सीएमसी का मान आप लोग बताना है, जो कि यह सीएमसी मान क्या है, बहुत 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 ज़्यादा फेमस है। तो 10 के पावर माइनस चार से 10 के पावर माइनस तीन तक होता है, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमनी के सी राइट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 26 आप लोगों के स्क्रीन पर है, आप लोग बताएंगे कि वह यौगिक जो केंद्रीय तंत्रिकाओं सिस्टम पर प्रति अवसादक के रूप में कार्य करता है वह किस वर्ग में शामिल होता है, तो वह प्रशांतक में शामिल होता है। एकदम 1 सेकेंड वाला राइट, वन सेकेंड वाला राइट आंसर है कि बस इतना याद रखना है कि प्रति अवसादक के रूप में जो काम करता है वह प्रशांतक में हम लोगों का आता है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, हमनी के बी हो जाएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 27 आप लोगों के स्क्रीन पर है बाबू, बताएंगे कि एकवा नील क्या है। एकवा नील, तो एकवा नील आप लोग याद रखेंगे कि ये भी हमने क्या है, ट्रैंक्विलाइजर है, ठीक है ना। एकवा नील भी क्या है, एकवा नील भी हमने के ट्रैंक्वी, ट्रैंक्विलाइजर्स है, यानी प्रशांतक है। आप लोग राइट आंसर देंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 28 आप लोगों के स्क्रीन पर है बाबू, बताएंगे कि निम्नलिखित में कौन साबुन में झाग बनाने के गुण में वृद्धि करता है। यानी देखिए साबुन जब आप लोग अपने देह में लगाते हैं तो देखते हैं ना कि झाग मार उत्पन्न होता है, एकदम समझिए कि पूरा झाग बन जाता है। आप लोग मुंह में, नाक में सगरी आप लोग लगा लेते हैं, झाग उत्पन्न होता है, ठीक है ना। क्या होता है, झाग उत्पन्न होता है। तो वह जो झाग उत्पन्न करता है वह कौन उत्पन्न करता है, तो वह याद रखिएगा कहाँ गया, हाँ सोडियम रोजिनेट करता है, ठीक है ना। कौन करता है, सोडियम रे रोजिनेट करता है। झाग जो देखिए जो साबुन में झाग बनाने का काम करता है ना, वह सोडियम रोजिनेट करता है। आप लोग याद रखेंगे, सवाल बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि झाग बनाने का कौन काम करता है, तो सोडियम रोजिनेट करता है। यह हो गया। आगे बढ़ते हैं, question number twenty sorry twenty nine, ठीक है ना। आप लोग देखेंगे क्या है कि साबुन में ग्लिसरॉल मिलाया जाता है, इसका कार्य क्या है। देखिए साबुन में ग्लिसरॉल इसलिए मिलाया जाता है ना कि मान लीजिए आप अपने देह में साबुन लगाए हैं, क्या करे हैं, देह में साबुन लगाए हैं, और साबुन का जो झाग है वह तुरंत सूख जाएगा तो फिर नहाने में मज़ा आएगा नहीं आएगा। तो आप लोग देखे होंगे कि जब आप लोग अपने देह में साबुन लगाते हैं तो पाँच मिनट तक कम से कम आपके बदन पे, आप लोगों के शरीर पे रहता है, पाँच मिनट तक तो रहबे करता है, रहता है ना। तो वह झाग ज़्यादा देरी तक रहे, ठीक है ना, वह झाग तुरंत ना सूख सूखे, इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, साबुन में ग्लिसरॉल मिलाते हैं। क्या करते हैं, साबुन में ग्लिसरॉल मिलाते हैं, यानी तेज़ी से सूखने से रोकने के लिए, ठीक है ना। देख रहे हैं ना, तेजी से सूखने, तेजी से सूखने को रोकने के लिए, मतलब जो साबुन से झाग बनता है वह जल्दी न सूखे, इसको रोकने के लिए ग्लिसरॉल मिलाया जाता है। ये हो गया। आगे बढ़ते हैं, ये आप लोग का इंग्लिश में है टू प्रिवेंट रैपिड ड्राइंग, ठीक है ना, ये हो गया। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी आप लोगों के स्क्रीन पर है, बताएंगे कि निम्नलिखित में से कौन भोजन के पोषण का मान को नहीं बढ़ाता है। तो आप लोग बताएंगे निम्नलिखित में से कौन भोजन के पोषण के मान को नहीं बढ़ाता है। नहीं बढ़ाता है खनिज, विटामिन, एमिनोल, इसका मतलब नहीं, कृत्रिम मधुरक हो जाएगा, ठीक है ना। क्या हो जाएगा, कृत्रिम मधुरक हो जाएगा।
आप लोगों का ऑप्शन नंबर आप लोगों का बी हो जाएगा, ठीक है ना। कृत्रिम मधुरक हम लोग का क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो आज हम लोग केमिस्ट्री में थर्टी Objective किए हैं, आप लोग कैसा लगा इसका आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। अगला जो वीडियो आएगा वह आप लोग के लिए बहुत बहुत फायदेमंद होगा। आप लोग खूब मन लगा के पढ़िएगा, चैनल को लाइक सब्सक्राइब आप लोग करना है और वीडियो अच्छा लगा होगा तो कमेंट भी मारना है, वीडियो को खूब शेयर करना है। नए होंगे तो लाइक जरूर करिएगा, सब्सक्राइब जरूर करिएगा चैनल को, क्योंकि हम लोग को खूब आगे बढ़ना है। चलिए तब मिलते हैं एक दूसरे क्लास में। जय हिंद।